नमस्कार दोस्तों, Ready To Guide channel पर मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज बात करेंगे कुछ ऐसी चीज़ों की जहां पर हमें ये देखने को मिला है कि जो SEBI के द्वारा दिया गया Portal है, यानी कि जहां पर आप अपना क्लेम स्टेटस चेक करते हैं, उसमें कुछ त्रुटि पाई गई है और अभी भी जो SEBI का Portal है दोस्तों वो सही से वर्क नहीं कर पा रहा है, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा छानबीन करने के बाद मैंने देखा है कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें जो हैं अभी भी निवेशकों को आ रही हैं और इसी से संबंधित बहुत सारे कमेंट्स डेली आ रहे हैं जो कि अपने सवालों का जवाब चाहते हैं। तो उससे पहले दोस्तों मैं आपको SEBI के Portal पर ले जाता हूं। यहां पर आप देख सकते हो, यहां पर आप ये सब आप अपने मोबाइल पर भी चेक कर पाएंगे। सबसे सही तरीके से चेक करने का जो तरीका होता है मोबाइल पर, आप सैमसंग इंटरनेट ब्राउज़र या एक्स ब्राउज़र, दो ब्राउज़र का इस्तेमाल कर सकते हैं अपने मोबाइल में, और आप आसानी से PACL की जो वेबसाइट है इस Portal को सही तरीके से, ताकि आपको ये पूरा देखने को मिले अपने मोबाइल में, वो चेक कर पाएंगे। अगर आप किसी दूसरे ब्राउज़र का इस्तेमाल करते हैं तो दोस्तों आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा और इस तरीके से आपके सामने डिटेल आती है, यानी कि ये जो डिटेल है वो पूरी देखने को नहीं मिलती है। और वहीं अगर आप एक्स ब्राउज़र या सैमसंग इंटरनेट ब्राउज़र का इस्तेमाल करते हैं तो इस तरीके से आपको दोस्तों ये जो है प्रीव्यू आप पूरा अपना देख सकते हैं। तो ये आसानी हो जाती है इन दोनों ब्राउज़र में अगर आप मोबाइल पर देख रहे हैं। दोस्तों हम इस समय कंप्यूटर पर चेक कर रहे हैं, आपके सामने है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये देखिए आप, यहाँ पर है नेपाल सिंह, यहाँ पर आपको नाम देखने को मिलेगा। इनकी जो टोटल क्लेम अमाउंट है वो कितना देखने को मिलेगा, सत्तावन हज़ार आठ सौ। यानी कि इन्होंने जब अपनी पॉलिसी को ऑनलाइन किया था तो टोटल क्लेम अमाउंट में सत्तावन हज़ार आठ सौ रुपये इन्होंने डाले थे और जो इन्होंने रिसीव्ड जो रसीदें लगाई थी दोस्तों वो सिर्फ और सिर्फ चार हज़ार नौ सौ पचास रुपये की इन्होंने लगाई थी। हालांकि ये चार हज़ार नौ सौ पचास रुपये इनके आ गए हैं। तो इससे ये साबित होता है कि दोस्तों आपने कितना भी क्लेम अमाउंट क्यों ना डाला हो, आपने पचास हज़ार रुपये डाला हो, चालीस हज़ार डाला हो या जितना मर्जी डाला हो, जितने पैसे आपने जमा किए हैं अगर वो अमाउंट आपकी पंद्रह हज़ार से कम है और क्लेम आपने ज़्यादा कर रखा है तब भी आपको दोस्तों पैसे मिल जाएंगे। यहाँ पर आपके सामने डिटेल है, इनका मोबाइल नंबर है, जहाँ पर सभी को जिनको पैसे मिल गए या ना मिले हों वो भी अपनी स्टेटस चेक कर पाएंगे और मोबाइल नंबर अपडेट कर पाएंगे। उसके बाद अगर आप नीचे आएंगे तो आपको एक और ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पर है क्लेम एप्लीकेशन स्टेटस। यहाँ पर आप अपनी पॉलिसी का जो है क्लेम चेक करेंगे और यहाँ पर लिखा हुआ है कि your application P A C L certificate number दे रखा है, has been proceed and admissible amount has been paid into your bank account. तो दोस्तों बिल्कुल सही लिखा है, चार हज़ार नौ सौ पचास रुपये जो हैं ये इनके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो चुके हैं और ये पैसे आए हुए लगभग एक से डेढ़ साल हो चुका है, ज़्यादा ही हो गया होगा। वहीं बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर तो एस एम एस स्टेटस में देखने को मिलेगा कि no S M S send has been your registered mobile number, क्योंकि दोस्तों ये पैसे तब मिले थे जब ये एस एम एस का सिस्टम नहीं था।
इनकी अमाउंट चार हज़ार नौ सौ पचास थी और जब साढ़े सात हज़ार रुपये का पेमेंट दिया जा रहा था तभी इनका नंबर आ गया था। तो यहाँ तक तो दोस्तों ये सब ओके है। अब देखते हैं इसके अगली पॉलिसी। यहाँ पर आप देखेंगे नाम है दोस्तों भोलू सिंह। भोलू सिंह के साथ साथ अगर देखेंगे इन्वेस्टर्स का PAN number, mobile number show हो रहा है, जहाँ पर यहाँ पर क्लिक करके ये अपडेट कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे क्लेम एप्लीकेशन स्टेटस, यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि could not be proceed further this detail bank account provide by you, claim application are incorrect in your bank name. यानी कि इन्होंने जो बैंक अकाउंट अपना दिया है, बैंक की जो डिटेल दी है, जो पासबुक दी है दोस्तों, उसके नाम में यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर है not in your name, यानी कि आपके नाम पर ये नहीं है। नाम क्या है दोस्तों, भोलू सिंह। और इन्होंने जो बैंक में डिटेल दी होगी या तो भोलू नाम से होगी या किसी और नाम से होगी, भोलू सिंह से नहीं है। तो प्रॉपर नाम आपको देखना पड़ेगा कि आपको ये डिटेल सही करनी है। इनकी जो दोस्तों क्लेम अमाउंट यहाँ पर शो नहीं हुई है, कितना पैसा है, और यही मिस्टेक इस पोर्टल की चल रही है। किसी को टोटल क्लेम अमाउंट शो हो रहा है, किसी को नहीं हो रहा है। तो एक बड़ी प्रॉब्लम है, इनको पैसे नहीं मिले हैं, कितने पैसे हैं ये भी नहीं बताए गए हैं। बस इतना बताया गया है दोस्तों यहाँ पर स्टेटस में कि आपको जो है एस एम एस अभी तक नहीं भेजा गया है। तो ये मेन बात है। अब इसके बाद दोस्तों दूसरा कमेंट्स देखते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे ये एक पॉलिसी है। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पर मोबाइल नंबर चेंज करने के लिए बताया गया है। यहाँ पर इनकी पूरी डिटेल है। और दोस्तों उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर लिखा है total claim amount against your PAN is more than amount being considered at this stage for refund. तो दोस्तों ये एरर है पोर्टल की। एरर क्यों है? क्योंकि इन निवेशक की जो अमाउंट है दोस्तों वो चौदह हज़ार अस्सी रुपये है, यानी कि पंद्रह हज़ार से कम है चौदह हज़ार अस्सी। उसके बावजूद इनको ये एस एम एस आया है कि आपकी जो अमाउंट है वो ज़्यादा है, पंद्रह हज़ार से ज़्यादा है, इसीलिए आपको नहीं मिली है। एस एम एस स्टेटस में देखेंगे तो यहाँ पर है no S M S has been send your original या मोबाइल नंबर, यानी कि इनको एस एम एस भी नहीं आया है। तो दोस्तों सबसे पहली बात इसी से मैंने आपको बताया कि इनकी जो अमाउंट है वो पंद्रह हज़ार से कम है, उसके बावजूद इनको लिखा हुआ आ रहा है कि आपके जो पैसे हैं वो पंद्रह हज़ार से अधिक हैं। अब दोस्तों ये समझ नहीं आ रहा है कि यहाँ पर SEBI के द्वारा दिया गया ये पोर्टल ऑटोमेटिक जो पैसे बढ़ा रहा है, और कुछ इन्वेस्टर्स की ये भी प्रॉब्लम है कि उनके जो पैसे थे उनको कम कर दे रहा है। तो ये सारी शिकायतें इस पोर्टल में देखने को मिली है और इससे ये पता चलता है कि जो SEBI का ये पोर्टल है दोस्तों, इसको अपडेट करने की आवश्यकता है। इसमें काफ़ी ज़्यादा त्रुटि है और हम SEBI से ये रिक्वेस्ट करते हैं कि जल्द से जल्द इस पोर्टल को अपडेट करने की कृपा करें। अब दोस्तों बात करते हैं, यहाँ पर बहुत सारे कमेंट्स हैं। दोस्तों यहाँ पर कमेंट्स है कि सर मेरा डॉक्यूमेंट पहले एड्रेस पर जा चुका है। तो दोस्तों जिनका पहले एड्रेस पर और सेकंड एड्रेस पर गया है दोनों को ही पैसे मिल मिल रहे हैं, आने वाले समय में मिल जाएंगे, अभी दो महीने का समय और है। नेक्स्ट कमेंट है कि सर मेरे पंद्रह हज़ार से कम है फिर भी एस एम एस नहीं आया। तो ये एग्जाम्पल मैंने अभी आपको दिया है कि पंद्रह हज़ार से कम होने के बाद भी वहाँ पर दिया हुआ है कि अमाउंट इनकी ज़्यादा है और एस एम एस नहीं भेजा गया। नेक्स्ट कमेंट है कि सर मेरा क्लेम पहले चालीस हज़ार दिख रहा था, अब बत्तीस हज़ार है। तो ये भी हो सकता है कोई SEBI का प्रॉब्लम हो, या हो सकता है कि चवालीस हज़ार रुपये आपने डाला हो और अमाउंट आपकी बत्तीस हज़ार हो, रिसिप्ट कम हो, तो कुछ भी हो सकता है दोस्तों। अभी Portal गलत जानकारी दे रहा है, इसलिए हो सकता है ऐसा ये जो है आपको देखने को मिल रहा हो। नेक्स्ट कमेंट है यहाँ पर कि your application P A C L certificate number इतना है, could not be proceed further as said P A C L certificate land has been allotted, यानी कि आपने land allotment यस किया है दोस्तों, जिसका मतलब होता है कि आपको ज़मीन दी गई है PACL की तरफ से, इसलिए आपके पास कोई भी जानकारी अभी देखने को नहीं मिलेगी। इसका ये मतलब है कि जो PACL का बॉन्ड होता है उसमें दिया होता है कि इतने स्क्वायर ज़मीन आपको दी गई है, अगर आपने वहां पर यस कर दिया तो ये उसी वजह से आपको पैसे नहीं मिले हैं। अब नीचे आएंगे, नेक्स्ट कमेंट है कि सर हमारे स्टेटस देखने पर प्लॉट अलॉटमेंट आता है, क्या करें? अभी आपको वेट करना पड़ेगा, इसकी जानकारी भी SEBI की तरफ से जल्द दी जाएगी। नेक्स्ट कमेंट है कि मेरा क्वेश्चन है कि मेरी मदर इन PACL में इन्वेस्ट किया था, क्या उस टाइम पैन कार्ड भी लिया गया था? देखिए इसकी जानकारी अगर आप लेना चाहते हैं कि पैन कार्ड लिया था, आप अपनी जो पॉलिसी है उसको चेक कर सकते हैं। पॉलिसी जब आप चेक करेंगे तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, यहाँ पर लिखा हुआ है कि पैन नंबर, तो ऐसे आपको पता चलेगा। आप जाएंगे sebi P A C L refund dot co dot in पर और वहां पर जाने के बाद आपको ये जो फिगर देखने को मिलेगी इन्वेस्टर्स पैन, अगर यहाँ पर पैन दिया हुआ है तो पैन है और नहीं दिया हुआ है तो पैन आपने अभी तक नहीं लगाया है। उसके बाद करेंगे कि रजिस्टर्ड करते समय मैंने ज्वाइंट अकाउंट नंबर दिया था, क्या होगा सर प्लीज? देखिए ज्वाइंट नंबर वालों को ज़्यादातर पैसे नहीं मिल रहे हैं। अगर आपको एडिट करने का ऑप्शन दिया जाता है तो आप एडिट कर देना, जब SEBI की तरफ से एडिट का ऑप्शन दिया जाएगा। नेक्स्ट कमेंट है कि no send message your registered mobile number, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि जो आपका मोबाइल नंबर है उस पर आपको अभी तक एस एम एस सेंड नहीं किया गया है SEBI की तरफ से, अभी आपको पैसे नहीं मिलने वाले हैं। नेक्स्ट कमेंट है कि सर बीस हज़ार की एफ डी है जिसका रिफंड फॉर्म अप्लाई नहीं हुआ है, तो इंतजार करिए, जब नए फॉर्म अप्लाई किए जाएंगे तब आप कर सकते हैं, अपने डॉक्यूमेंट को संभाल कर रखिएगा। नेक्स्ट कमेंट है कि सर मेरे स्टेटस में टोटल अमाउंट नहीं आता है और एडिट का ऑप्शन नहीं आता है। देखिए एडिट का ऑप्शन भी नहीं आया और जैसे कि मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था, यहाँ पर टोटल अमाउंट यहाँ पर भी नहीं है, तो ये SEBI का जो Portal है इसमें मिसमैच यानी कि कोई एरर चल रही है जिसकी वजह से ये जानकारी देखने को मिल रही है। नेक्स्ट कमेंट है कि ऑनलाइन कब तक होगा, इसकी कोई जानकारी नहीं है क्योंकि ये सब SEBI की तरफ से डिपेंड किया जाता है, SEBI कमेटी की तरफ से कि कब वो इस पर निर्णय लेते हैं। नेक्स्ट कमेंट है कि हमारी पॉलिसी पचहत्तर हज़ार की सात हज़ार पाँच सौ की थी, पाँच हज़ार रुपये जमा किए थे और एक सौ दस रुपये आए हैं। तो देखिए डिपेंड करता है कि आपकी जो रसीदें हैं आपने प्रॉपर तरीके से लगाई हैं या नहीं लगाई हैं। एक सौ दस रुपये पर महीना जाते थे, एक सौ आठ रुपये इनके आए हैं।
नेक्स्ट कमेंट है कि सर जो SEBI नंबर थे उनका कॉल करते हैं लगता नहीं, फ़ोन उठाते नहीं। तो आप फ़ोन करते रहिए, कभी भी उठा सकते हैं दोस्तों, क्योंकि ऑल इंडिया में सभी लोग टोल फ्री नंबर पर कॉल करते हैं तो बिजी जाता है। तो आशा करते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो में काफ़ी कुछ आप समझ गए होंगे। अगर फिर भी आपके कुछ कमेंट्स हैं तो आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दें। धन्यवाद।